आज हम देखेंगे निम्नलिखित अवधारणाओं के उदाहरण। एक टोकरी में केले और अनार तीन अनुपात पाँच के अनुपात यानी रेशियो में है। पता कीजिए टोकरी में केले कितने प्रतिशत है और अनार कितने प्रतिशत है। हमें दिया है कि केलों की संख्या का अनार की संख्या से अनुपात तीन अनुपात पाँच है। क्या आप बता सकते हैं इसका क्या अर्थ है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही, यहाँ प्रत्येक पांच अनार की तुलना में तीन केले हैं। इस तरह से हम कह सकते हैं कि प्रत्येक पांच धन तीन बराबर आठ फलों की तुलना में पांच अनार है और तीन केले हैं। इस तरह से प्रत्येक आठ फलों में केलों की संख्या का प्रतिशत तीन बटे आठ गुणा सौ प्रतिशत बराबर सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत और अनार की संख्या का प्रतिशत बराबर पाँच बटे आठ गुणा सौ प्रतिशत बराबर बासठ दशमलव पाँच प्रतिशत है। हम सौ प्रतिशत में से केलों के प्रतिशत को घटाकर भी अनार का प्रतिशत प्राप्त कर सकते हैं, यानी कि अनार का प्रतिशत बराबर सौ प्रतिशत ऋण सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत बराबर बासठ दशमलव पाँच प्रतिशत। अगला उदाहरण, एक विद्यालय की छठी कक्षा में कुल 120 विद्यार्थी हैं। इनमें से 50 प्रतिशत विद्यार्थी ऑटो रिक्शा से विद्यालय आते हैं, 30 प्रतिशत विद्यार्थी साइकिल से विद्यालय आते हैं और शेष प्रतिशत विद्यार्थी स्कूल बस से विद्यालय आते हैं। ज्ञात कीजिए कितने प्रतिशत विद्यार्थी स्कूल बस से विद्यालय आते हैं। हमें स्कूल बस से आने वाले विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात करनी है। क्या आप बता सकते हैं यह हम कैसे पता करेंगे? सोचिए सोचिए। इसे हम अलग-अलग विधियों से ज्ञात कर सकते हैं। जैसे हम देखते हैं कि 50 प्रतिशत विद्यार्थी ऑटो रिक्शा से विद्यालय आते हैं, 30 प्रतिशत विद्यार्थी साइकिल से विद्यालय आते हैं और शेष विद्यार्थी यानी 100 प्रतिशत ऋण 50 प्रतिशत धन 30 प्रतिशत बराबर 100 प्रतिशत ऋण 80 प्रतिशत बराबर 20 प्रतिशत विद्यार्थी बस से विद्यालय आते हैं। इस तरह से बस से विद्यालय आने वाले विद्यार्थियों की संख्या बराबर 120 का 20 प्रतिशत बराबर 20 बटे सौ गुणा 120 बराबर 24 है।
अगला उदाहरण, दूध और पानी के मिश्रण यानी मिक्सचर में 15 प्रतिशत पानी है। अनुमान लगाइए कि उनतीस दशमलव छह पाँच शून्य लीटर मिश्रण में लगभग कितना पानी होगा। यहाँ हम आकलन से इस सवाल को कम समय में हल कर सकते हैं। सबसे पहले चलिए सवाल को समझें। दूध और पानी के मिश्रण में 15 प्रतिशत पानी है। इस तरह से कुल उनतीस दशमलव छह पाँच शून्य लीटर मिश्रण में पानी होगा उनतीस दशमलव छह पाँच शून्य लीटर का पंद्रह प्रतिशत यानी कि पंद्रह प्रतिशत गुणा उनतीस दशमलव छह पाँच शून्य लीटर। सबसे पहले हम उनतीस दशमलव छह पाँच शून्य लीटर का निकटतम दहाई से सन्निकटन करेंगे, जो होगा तीस लीटर। इस तरह से पानी की मात्रा होगी पंद्रह प्रतिशत गुणा तीस लीटर। इससे ही हम दस प्रतिशत धन पाँच प्रतिशत गुणा तीस लीटर यानी दस प्रतिशत गुणा तीस लीटर धन पाँच प्रतिशत गुणा तीस लीटर इस प्रकार लिख सकते हैं। अब हम तीस का दस प्रतिशत ज्ञात करेंगे, जो होगा तीन लीटर। अगर हम इसका ही आधा करते हैं तो हमें तीस का पाँच प्रतिशत प्राप्त होगा एक बटे दो गुणा तीन लीटर बराबर एक दशमलव पाँच लीटर। अब हम दोनों को जोड़ लेंगे। तीन लीटर धन एक दशमलव पाँच लीटर बराबर चार दशमलव पाँच लीटर, यानी कि पानी की मात्रा होगी लगभग चार दशमलव पाँच लीटर। आज हमने देखे निम्नलिखित अवधारणाओं के उदाहरण। अगले वीडियो में इनसे संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएं देखेंगे।